नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M. S. SSC NOTES में। तो दोस्तों आज मैं आपके सामने POLITY का एक जबरदस्त वीडियो लेके आया हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं एनसीईआरटी की किताबों को हम लोग खोज खोज कर उसमें से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं निकाल कर आपके सामने लेके आते हैं। तो POLITY में यानी CIVICS में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हम लोग की सीरीज जो है कंटिन्यू चल रही है, लगा लीजिए ईयरफोन और शुरू करते हैं फिर बिना किसी देरी के। और बता दूं कि ये जितने भी पॉइंट्स हमने बनाए थे उनके क्या मिल गई है, उनको मैंने बुक में कन्वर्ट कर दिया है। उनके लिए आप सभी के लिए क्या किया है, किताबों की व्यवस्था कर दी है। कुछ लोग कहते हैं ना कि कौन सी किताब पढ़ो ताकि मेरा सिक्स टू एट यानी जूनियर के लिए मेरा काफ़ी कुछ क्लियर हो जाए। तो भैया देखो NCERT SUMMARY six to eight के लिए आ गई है। अगर जिसको भी लेना है अभी तो व्हाट्सएप पर नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया गया है तिरासी बयासी इक्यानवे तेईस बासठ। नहीं दिख रहा है लिख दूं एक बार, चलो जल्दी से लिख देता हूं ताकि इक्यानवे तेईस बासठ ये नंबर है सिक्सटी टू। इस पे क्या करना है, मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है, मैसेज करना है। टू फिफ्टी रुपीज़ अभी इसकी प्राइस है इस किताब की। आगे क्या होगी मुझे नहीं पता, हो सकता है आगे बढ़ेगी क्योंकि अभी नई नहीं है, इस वजह से प्राइस कम रखा गया, बाद में बढ़ जाएगी, मुझे मत कहना, इसलिए पहले ही बुकिंग कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। शुरू करते हैं फिलहाल। तो आज हम लोग पढ़ेंगे अपना अगला चैप्टर, क्या कहता है, जो कहता है कि औरतों ने बदली दुनिया। ठीक है, तो इसमें देखिएगा, अब देखिए जितने भी पॉइंट्स निकल के आ सकते हैं सभी पॉइंटों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो ध्यान से सुनिए कि आप लोग यहाँ से देखिएगा कि जो भारत में क्या है कि भारत में आपको पता है कि मैक्सिमम जो महिलाएं हैं वे कहाँ काम करती हैं, खेतों में काम करती हैं। तिरासी प्रतिशत महिलाएं खेतों में काम करती हैं। उसके बाद जो बची होती हैं वे हाउसवाइफ होती हैं, घरों में काम करती हैं। पता ही होगा आप लोग को, महिलाओं को खेत में ज़्यादा लगाया जाता है क्योंकि सस्ते में मिल जाती हैं सभी लोग। इनका देखिएगा कौन है ये, तो देखो इनको पहचानते हैं आप लोग, नहीं पहचानते जल्दी से बताइएगा। देखिए ये कौन है, ये झारखंड के आदिवासी परिवार की हैं, सत्ताईस वर्ष की महिला है, इनका नाम है लक्ष्मी लाकड़ा। इस धारा का रुख बदलने के लिए इन्होंने क्या किया था, ये उत्तरी रेलवे की वह पहली महिला इंजन चालक हैं। यानी आप लोग जानते हैं लोको पायलट, इंजन चालक जो ट्रेन चलाती हैं, है ना, रेलवे में, तो ये पहली महिला बनी। आगे देखिएगा, रास सुंदरी देवी, रास सुंदरी देवी साठ वर्ष की अवस्था में उन्होंने बांग्ला भाषा में अपनी आत्मकथा लिखी। ठीक है, उनकी पुस्तक आमार जीबोन किसी भारतीय महिला द्वारा लिखित पहली आत्मकथा है। ध्यान से सुनना, क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, फिर कहोगे कि जीएस का क्वेश्चन पूछ लिया, ये तो हमारे सिलेबस में है ही नहीं। तो देखो जीएस का क्वेश्चन नहीं है, यहीं पर दिया गया है कि आमार जीबोन ये क्या है, किसी भारतीय महिला द्वारा लिखी गई पहली आत्मकथा है। ऐसे करके क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। इसका मतलब आमार जीबोन का मतलब होता है मेरा जीवन। ठीक है, इसको अगर हिंदी में बोलेंगे, बात करेंगे तो ये है।
आगे देखिए, रमाबाई कभी स्कूल नहीं गई, पर अपने माता पिता से उन्होंने पढ़ना लिखना सीख लिया। आगे देखो, रमाबाई ने अठारह में पुणे के पास खेड़ गांव में एक मिशन स्थापित किया, जहां विधवा स्त्रियों और गरीब औरतों को पढ़ने लिखने तथा स्वतंत्र होने की शिक्षा प्रदान करना इन्होंने क्या किया, शुरू किया। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, एक कह सकते हैं कि मिशन स्टार्ट किया, एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया एनजीओ टाइप की, और उसमें उन्होंने काफी सफलता पाई। आगे देखिएगा, अगले हैं हमारे सामने रुकैया सखावत हुसैन ने 1905 में सुल्ताना का स्वप्न नामक शीर्षक कहानी लिखी। ठीक है, तो देखो यहाँ पे आप लोगों के लिए काम काम की चीजें ये निकल के आ रही हैं कि आप लोग को बस ये याद रखना है कि कौन सी चीजें किसके द्वारा रचा गया है। जैसे यहाँ पर अगर बताएं, रुकैया सखावत ने कहा है, क्या कहा है, सुल्ताना का स्वप्न। ठीक है, इसको याद रखेंगे। अगला देखो, 1910 में रुकैया ने कोलकाता में लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला जो आज भी काम कर रहा है। ये 1910 का पुराना स्कूल है जो अभी भी वर्किंग कंडीशन में है। महिला घरेलू हिंसा अधिनियम वर्ष 2006 में बना, जिसमें महिलाओं को सुरक्षा प्रदान किया जाता है, ये आप लोग जानते होंगे। ठीक है, आगे देखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में सर्वोच्च न्यायालय ने कार्य के स्थान पर और शैक्षणिक संस्थानों में महिलाओं के साथ होने वाली यौन प्रताड़ना से उन्हें सुरक्षा प्रदान करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए थे। हर साल 14 अगस्त को वाधा में, वाधा लिखा है यहाँ पे, वाघा में भारत और पाकिस्तान की सीमा पर, वाघा बॉर्डर आप लोग जानते हैं ना कहाँ पे है, पाकिस्तान और इंडिया के बीच में वाघा बॉर्डर जिसका आप लोग जानते हैं ना, वहाँ पे क्या होता है, एकदम जो तेज पटक पटक के, जमीन पटक पटक के क्या होता है, खूब चलता है, जहाँ पर हजारों लोग इकट्ठा होते हैं, एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया जाता है। फिर वहाँ पे खूब देशभक्ति सबकी उमड़ती है और जो हिंदुस्तान जिंदाबाद इस तरफ से और उधर से अपना कुछ भी चलता रहता है ना। इसमें देखिएगा, संचार माध्यमों को समझना। ठीक है, भारत में किस तरीके से संचार मा, माध्यम है, क्या है, इनको समझते हैं हम लोग कि संचार का मतलब क्या होता है, पहले ये समझ लो। सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाना, जो जिस तरीके से जिस तरीके से जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, संचार, the way of the communication. ठीक है, आगे देखो, मीडिया अंग्रेजी के मीडियम, ठीक है, क्या एक शब्द है जिसका मतलब क्या होता है, माध्यम। ठीक है, इनके द्वारा हम समाज में अपने विचार को क्या कर सकते हैं, आदान प्रदान करते हैं। ये क्या है भैया, जल्दी बताना। 1940 के दशक में इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर के आ जाने से पत्रकारिता की दुनिया में एक बड़ा बदलाव आया। कब आया था? 1940 में। क्या है? टाइपराइटर, है ना। पहले इस तरीके से टाइपराइटर, अब तो कीबोर्ड हो गए हैं, अब टाइपराइटर तो खत्म हो चुका है एक प्रकार से।
टेलीविजन का प्रारंभिक रूप का आविष्कार जॉन एल बैर्ड के द्वारा रॉयल इंस्टीट्यूट में किया गया। एक समाचार चैनल के में विज्ञापन का मूल्य उसकी लोकप्रियता के आधार पर तय किया जाता है। आप लोग जानते हैं कि जो चैनल जितना बड़ा होता है, जिसको देखने वाले जितने ज़्यादा होते हैं, उसमें ऐड जो आते हैं उनकी वैल्यू उतनी ज़्यादा होती है। उनके पास जो भी विज्ञापन मिलते हैं उनकी उतनी ज़्यादा वैल्यू होती है। इसी वजह से जितने भी पत्रकार होते हैं वो चिल्ला चिल्ला के पढ़ाते हैं, पढ़ाते नहीं, सॉरी मैं तो <laughs> यूट्यूब चैनल्स की बात करने लगा, पढ़ाते नहीं है, वो क्या करते हैं, न्यूज़ देते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, हाँ यहाँ पे भी कुछ होता है, यहाँ पर भी, हाँ ध्यान देना। जब सरकार समाचारी के किसी अंश, फिल्म के किसी दृश्य या गीत की किसी अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुंचाने से प्रतिबंधित करती है तो उसको क्या कहते हैं, सेंसरशिप। आप लोगों ने पहले मूवीज आती हैं, है ना, तो मूवीज पहले कहाँ जाती हैं, सेंसर कहते हैं। सेंसर बोर्ड ने अभी क्या लगा दी है, रोक लगा दी है इस पिक्चर पर। कारण क्या बताते हैं, हो सकता हो इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो समाज को प्रभावित कर सकती हैं। जैसे आपने देखा होगा उड़ता पंजाब एक मूवी आई थी, उसमें सेंसर ने इतनी मूवी काटी कि मूवी नहीं, मूवी क्या मतलब मूवी पूरी कट गई, सिर्फ उसका कह सकते हैं कि छोटा-छोटा भाग ही बचा मूवी में देखने लायक, है ना। तो भारत के इतिहास में ऐसे समय भी आ गए जब सरकार ने संचार माध्यमों के ऊपर सेंसर लगाना शुरू किया। इसमें सबसे बुरा समय 1975 से 70 पर आपातकाल था। देखो आपातकाल में क्या हुआ था कि सरकार ने कंट्रोल कर लिया मीडिया पर, मतलब ये कहा कि नहीं आप लोग न्यूज़ नहीं फैलाओगे, तुम लोग वही करोगे जो हम करेंगे, है ना। आप लोग जान रहे हो ना किसका समय था आपातकाल में उस समय। चलो खबर लहरी, ये क्या है भैया, इसमें भरा हवाई गंदा पानी, है ना। खबर लहरी जो है एक ऐसा अखबार है जहां पर एकदम लोकल भाषा में एकदम बढ़िया से लिखा जाता है। देखिए लहरिया, खबर लहरी, खबर लहरिया, ठीक है। लहरिया नामक एक समाचार पत्र है जो उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले की आठ दलित महिलाओं द्वारा हर पंद्रह दिन में निकाला जाता है। स्थानीय बुंदेली भाषा में लिखित इस आठ पृष्ठ के समाचार पत्र में दलितों से संबंधित विषयों, स्त्रियों के प्रति हिंसा और राजनीतिक भ्रष्टाचार से संबंधित रिपोर्ट होती है। आगे देखिएगा, इस समाचार पत्र में पाठक क्या कौन कौन होते हैं, मतलब पढ़ने वाले कौन कौन होते हैं, किसान होते हैं, दुकानदार होते हैं, पंचायत के सदस्य होते हैं, स्कूल के शिक्षक और महिलाएं जिन्हें हाल में ही पढ़ना लिखना सीखा है, जिन्होंने सीखा है या जिनको सीखा गया है, सिखाया गया है, इस तरीके से। सेंसरशिप का तात्पर्य आप लोग को मैंने बता दिया था कि जिसके अंतर्गत कुछ वितरण प्रकाशित करने, प्रदर्शित करने पर रोक लगाया जा सके, ठीक है। अगला अध्याय देखिएगा, विज्ञापनों को समझना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है, थोड़ा ध्यान से सुनना इस वाले चैप्टर को, मजा आएगी, मतलब इंपॉर्टेंट है, मजा आएगी, आप लोग के जीवन से जुड़ा हुआ है, इसलिए समझो इसको। देखो क्या कह रहा है, विज्ञापन हमारा ध्यान विभिन्न प्रकार के उत्पादों की ओर आकर्षित करते हैं। अच्छा एक बात बताना, अगर विज्ञापन ना आए, है ना, तो विज्ञापन ना आए तो उससे कहेंगे कि आपका क्या नुकसान होगा। उससे आपका डायरेक्ट ये नुकसान होगा, पहले तो ये कि कुछ अच्छे प्रोडक्ट्स जो है वे आप तक हो सकता हो कि ना पहुंच पाए, मतलब मार्केट में लॉन्च हुए लेकिन उनका विज्ञापन नहीं हुआ। जैसे आप लोग जानते हैं कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो, जैसे कोई बुक ही ले लो, है ना, कि कोई बुक आपको पता है कि भारत में कितने भी बुक राइटर होंगे जो अच्छी अच्छी किताबें लिखते होंगे, लेकिन कुछ ही जिनके नाम बहुत ज़्यादा हैं, जैसे आपके चेतन भैया, है ना, तो उनका नाम ज़्यादा है, इस वजह से उनके जो किताबें हैं एकदम मतलब लिख के आई नहीं मार्केट में, बस बिक गई स्टेशनों पर, है ना। लेकिन कुछ राइटर्स हैं जो उनसे भी महान होंगे लेकिन वो फेमस नहीं है, इस वजह से उनका विज्ञापन नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से उनकी किताबें वहीं रह जाती हैं, उनका टैलेंट वहीं पर छुप जाता है। तो विज्ञापन यहाँ पर जरूरी हो जाता है। और दूसरा, विज्ञापन की जरूरत का फायदा क्या है, दूसरा ये फायदा होता है कि हाँ, कि कोई प्रोडक्ट अगर खराब है और उसका विज्ञापन हुआ तो लोग उसका प्रयोग करेंगे, उसका तुरंत निगेटिव इम्पैक्ट जाएगा, खत्म हो जाएगा, फिर वो प्रोडक्ट ही खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो पॉजिटिव निगेटिव दोनों इम्पैक्ट होता है विज्ञापन द्वारा। ये हो गया। आगे देखो, अपने ब्रांड, अपने ब्रांड सब सुना होगा, इसका तात्पर्य बिल्कुल प्रारंभिक स्तर पर बॉन्डिंग का अर्थ है बॉन्डिंग होना चाहिए था, ठीक है, या ब्रांडिंग होना चाहिए था। ब्रांडिंग का अर्थ है किसी उत्पाद पर किसी विशेष नाम या चिन्ह की मोहर लगाना। जैसे हम लोग अपनी, जैसे हम लोग का जो चैनल है, हम लोग का चैनल क्या है, M S S S C notes के नाम से। हम लोग का जो ऐप है किस नाम से है, एम एस एजुकेशन के नाम से, है ना। जैसे बुक निकल रही, बुक में आपने देखा होगा ऊपर एम एस एजुकेशन का लोगो लगा होगा, है ना। तो वो सब क्या है, एक ब्रांडिंग कह सकते हैं कि एक विशेष नाम होता है जो और किसी के पास नहीं होता, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्रांडिंग कहते हैं। आज एक प्रमुख टीवी चैनल पर प्राइम टाइम में 30 सेकेंड का विज्ञापन दिखाने का शुल्क एक लाख पैंसठ हजार रुपए है। ये तब का है जब ये किताब एनसीईआरटी वाली अपडेट होके आई है, अभी हो सकता हो कि इसका प्राइस और ज्यादा होगा। 30 सेकंड की प्राइस है भाई, 30 सेकंड अगर दिखा दिया गया इतना पैसा दिया जा रहा है, तभी तो होता है ना कि बस बताने वाला हूँ कि ये होने वाला है, आप रुके रहिए, बस मिलते हैं एक छोटे से 2 मिनट के ब्रेक के बाद, ऐसा करके होता है ना। चलो, तो ये चीजें होती हैं। अखबार में चौथाई पेज के आकार में जो रंगीन विज्ञापन, कुछ लोग अखबार भी इसी वजह से देखेंगे, अगर अखबार में विज्ञापन ना हो तो कुछ लोग अखबार भी नहीं पढ़ेंगे, विज्ञापन देखने के लिए भी अखबार पढ़ते हैं। तो उसकी कीमत आठ लाख क्या है, eight point three six lakh, आठ लाख छत्तीस हजार रुपए। आगे देखो, रेलगाड़ी आपकी ओर 30 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से आती है, जबकि लेवल क्रॉसिंग को पार करने वाले आपके वाहन की रफ्तार अपेक्षाकृत काफी कम होती है। मतलब समझे क्या समझे, जो लोग रेलवे क्रॉसिंग क्रॉस करते हैं ना, तो ऐसे टेढ़ा करके निकाल लेंगे, उनके लिए ये सेंटेंस लिखा गया है कि रेलगाड़ी की जो रफ्तार है वो आपकी बाइक की रफ्तार से वो ज़्यादा तेज है, इस वजह से टेढ़ा करके निकालने का प्रयास ना करें, ठीक है। आगे देखिएगा, विज्ञापन हमें यह यकीन दिलाते हैं कि जो चीज़ें पैक होकर बिकती हैं वे बिना पैक हुई चीज़ों से ज़्यादा अच्छी होती हैं। आपने अमूल का ऐड देखा होगा, खासकर अभी जब रामायण चला था तो टीवी पे तो खूब आया था ना, अमूल दूध पीता है इंडिया। उसमें क्या ऐड आया था कि अमूल जो दूध है वो क्या होता है, अमूल के जितने प्रोडक्ट है वे पैक्ड प्रोडक्ट होते हैं। आपने उनका ऐड देखा होगा, वे जो नॉर्मल दूध वाले आपके घर में आते हैं बल्टे में दूध भर के, उनसे अच्छा बताया गया जो पैकिंग वाले दूध होते हैं। कैसे दिखाया गया कि उसमें मक्खियाँ नहीं पड़ती हैं, इधर उधर हाथ नहीं पड़ता है, गंदगी नहीं फैलती है, इस तरीके से। इस वजह से बताया जाता है कि जो पैकिंग वाली चीज़ें होती हैं ज़्यादा अच्छी होती हैं, और उसी का वो लोग क्या करते हैं, कॉस्टिंग करते हैं, ज़्यादा महंगी होती है। चलो भैया खत्म हो गया यहाँ तक। क्या कहते हो, आज हम लोग यहीं तक पढ़ लें? हाँ, इसके आगे हम लोग अगले चैप्टर में पढ़ते हैं, मतलब अगली क्लास में पढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्या है हमारे पास, हमारे आसपास के बाजार। तो आप लोग अपने आसपास के बाजारों को तो देखे ही होंगे, तो कल बाजार पे डिस्कस करेंगे एकदम बढ़िया से हैं। चलिए, और दूसरी बात, दूसरी बात क्या, तीसरी बात, जो भी आप लोग जो भी बात समझ लीजिए, है ना, मैं बातों का नंबर याद नहीं रखा हूँ, इस वजह से मैं ये नहीं बता पाऊंगा कि दूसरी बात है या तीसरी बात है, तो ध्यान से सुनो। कुछ लोग पूछ रहे थे कि ये जो किताब है हमारी, क्या इसमें केवल POLITY है? नहीं, इसमें यहाँ पर ऊपर ध्यान से पूरे तरीके से यहाँ पर लिखा गया है हिस्ट्री, ज्योग्राफी और CIVICS, है ना, इतिहास, भूगोल और CIVICS, इन तीनों विषयों को क्या किया गया है, मिलाया गया है, इनसे निचोड़ निकाला गया है, इनका काढ़ा बनाया गया है, ठीक है, और उनको तला गया है, एकदम बढ़िया से भुना गया है, उसके बाद इस किताब के अंतर्गत रखा गया है। तो जिन लोगों ने अभी तक इस पुस्तक के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, क्योंकि इसकी संख्या भी बड़ी कम हो रही है, क्योंकि दो एडिशन आ चुके हैं और दोनों एडिशन लगभग लगभग बुक, पहले एडिशन में 200, दूसरे एडिशन में 200 और लगभग 400 के अराउंड 350 से ज्यादा लगभग बुकिंग हो चुकी है अभी अभी तक, ठीक है। तो जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया है ले लीजिएगा, कीमत केवल 250 है, इसी वजह से मुझे लगता है आप लोग और ज़्यादा तेजी से परचेस कर रहे हैं। व्हाट्सएप नंबर दिया है यहाँ पर तिरासी बयासी इक्यानवे तेईस बासठ करके, इसी व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर देना है। केवल 250 रुपये है यहाँ पे, ठीक है, इन तीनों किताबों के लिए, मतलब तीनों किताब इसी में आ जाएंगी, तो ले लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल बाकी आगे की किताबें मैं बहुत जल्दी और भी किताबों का प्रकाशन बहुत जल्दी कराने वाला हूँ, तो चिंता नहीं करना है, कार्य कर रहे हैं, पढ़ते रहना है इसी तरीके से फिलहाल करके, ठीक है। चलो सभी लोग जल्दी से लाइक का बटन दबा दो, फिर मिलते हैं। और सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर देना, एक बार लाल वाला बटन दबा देना और घंटी दबा देना। और हाँ, नोटिफिकेशन नहीं मिलती है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, M S S S C note search कर लीजिएगा, TELIGRAM GROUP पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।